दोस्तों, अधिकतम यूट्यूबर्स करते क्या है कि अगर उनकी किसी भी वीडियो पर कॉपीराइट क्लेम आ जाता है तो वो सिंपल सा उस वीडियो को डिलीट कर देंगे या ऐसे ही रहने देंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपकी किसी भी वीडियो पर कॉपीराइट क्लेम आ जाता है तो उसको आप कैसे आसानी से हटा सकते हो बिना वीडियो को डिलीट किए। बिल्कुल दोस्तों, देखिए कॉपीराइट क्लेम एक्चुअल में आता क्यों है और इससे क्या नुकसान होता है, हमारे चैनल पर क्या इफेक्ट पड़ता है, हम इस चीज को सबसे पहले जानते हैं। तो आता क्यों है, सिंपल सा दोस्तों, अगर आप किसी दूसरे का म्यूजिक का यूज करते तो आपके पास कॉपीराइट क्लेम आएगा। अब चाहे आप सॉन्ग का यूज करें या किसी भी प्रकार के आप बैकग्राउंड म्यूजिक का यूज करें, अगर वो कॉपीराइट फ्री नहीं है और आप यूज कर लेते हो तो आपके पास क्लेम आएगा और उसका जो अर्निंग होता है, इफेक्ट की बात करते तो अगर आपकी किसी भी वीडियो पर कॉपीराइट क्लेम आएगा तो उस वीडियो से जो भी अर्निंग होगा ना वो रियल ऑनर के पास चला जाएगा। जैसे कि मान लिया आप मेरे म्यूजिक का यूज करते हो, ठीक है, तो आपके पास कॉपीराइट क्लेम जाएगा एंड उसके बाद जो उस वीडियो पर अर्निंग होगा वो मेरे पास आ जाएगा। तो ये चीज होता है। अब दूसरे कॉपीराइट क्लेम से आपका चैनल तो मोनेटाइज हो जाता है, लेकिन अगर आपका चैनल ऑलरेडी मोनेटाइज है और उसके बाद कॉपीराइट क्लेम आता है तो आपको उस वीडियो से अर्निंग नहीं होगा। अब दोस्तों यहां पर भी दो कंडीशंस वर्क करती हैं। एक तो कि आपने मतलब आपका पांच मिनट का वीडियो है, वहां पर आपने छोटे से पार्ट में तीस सेकंड में किसी म्यूजिक का यूज कर लिया था और फिर भी आपके पास कॉपीराइट क्लेम आ गया, तो उसको कैसे रिमूव करेंगे। दूसरी बात रहती है कि आपने पूरा सॉन्ग को यूज किया था किसी का, तो उस कॉपीराइट क्लेम को आप कैसे रिमूव करोगे। और दोस्तों यहां पर थर्ड पॉइंट रहता है कि यार आप बोल रहे थे और आपके वीडियो में म्यूजिक भी था और यार आप सोच रहे कि केवल म्यूजिक म्यूजिक रिमूव हो जाए और मैं जो बोल रहा था वो रहे, तो यार सब कुछ कर पाओगे इजीली। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा, आप चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, अपने भाई को सपोर्ट करिएगा। तो दोस्तों हम चलेंगे क्रोम ब्राउजर पर, वहीं पर मैं अपने चैनल को लॉगिन कर लूंगा और मैं आपको सब कुछ दिखाता हूं। तो दोस्तों अभी मैंने अभी दो दिन पहले वीडियो अपलोड किया था, मैं अपने यूट्यूब वीडियोज बनाने के लिए क्या क्या यूज करता हूं, तो आप देख पाएंगे उस पर मेरा रेड डॉलर मिल चुका, कॉपीराइट क्लेम आ चुका है, क्योंकि मैंने एक तीस सेकंड के वीडियो में थोड़ा सा म्यूजिक यूज कर लिया था स्टार्टिंग में, तीस सेकंड भी नहीं है, सात से आठ सेकंड का म्यूजिक मैंने यूज किया था, उसके बावजूद भी मेरे पास कॉपीराइट क्लेम आ गया। तो मैं आपको उसको रिमूव करके दिखाऊंगा किस प्रकार से आप रिमूव कर सकते हो। तो लेट्स गो। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको अपने यूट्यूब चैनल को क्रोम ब्राउजर में लॉगिन कर लेना। लॉगिन करने के बाद सिंपल से आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको कंटेंट का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना आपको, जहां पर आपके सारे वीडियो शो हो जाएंगे, ठीक है। जैसे आप कंटेंट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सारे वीडियो ओपन हो जाएंगे, शो हो जाएंगे जितने भी वीडियो होंगे, और जिस भी वीडियो पर आपका कॉपीराइट क्लेम है वो वीडियो आपको यहाँ पर लेना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर ये वीडियो अपलोड किया था, मैं अपने वीडियो बनाने के लिए क्या क्या यूज करता हूँ, और इस पर यहाँ पर आप देख पाएंगे कॉपीराइट क्लेम आ चुका है, ठीक है। तो सिंपल इस पर आपको कॉपीराइट क्लेम पर आपको क्लिक कर देना, ठीक है। जैसे आप कॉपीराइट क्लेम पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मिलेगा सी डिटेल्स का, तो सी डिटेल्स पर आपको क्लिक कर देना। जैसे आप सी डिटेल्स पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कॉपीराइट समरी एंड स्टेटस इसका पूरा इस प्रकार से डैशबोर्ड आ जाएगा, ठीक है। अब आपको यहाँ पर आप देख पाएंगे चैनल इंपैक्ट, यहाँ पर नो इफेक्ट, विजुअलिटी पब्लिक और मोनेटाइजेशन देखेंगे तो यहाँ पर रेड येलो दिखा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मतलब इसको मोनेटाइजेशन इनेबल नहीं कर पाओगे आप, यहाँ पर रेड डॉलर रहेगा। अब आपको करना क्या, सिंपल सा इसको रिमूव करने के लिए, तो यहाँ पर देखिए बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिलेंगे। यहाँ पर आप देखिए एक्शन के नीचे, ठीक है। तो आपको करना है कि यहाँ पर आपका ये वीडियो दिखाई देगा, अब आपको यहाँ पर देखिए कंटेंट फाउंड ड्यूरिंग। अब एक चीज यहाँ पर देखिए, आपका वीडियो जितना बड़ा होगा और जहां पर भी आपका कॉपीराइट क्लेम होगा वो यहाँ पर दिखाएगा। तो देखेंगे शुरुआत में जीरो सेकंड से लेकर के पंद्रह सेकंड तक हमारा कॉपीराइट क्लेम आया और आपका जितने से लेकर जितना होगा ना वो उतना यहाँ पर आपका दिखाई देगा। अब यहाँ पर देखिए आपके पास ऑप्शंस क्या होंगे, ठीक है। यहाँ पर मिलेगा आपको सेलेक्ट एक्शन का एक ऑप्शन, ठीक है। तो सेलेक्ट एक्शन पर आपको क्लिक करना है। सेलेक्ट एक्शन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये मिलेगा टर्म आउट सेगमेंट का और रिप्लेस सॉन्ग का और म्यूट सॉन्ग का। अब दोस्तों यहाँ पर तीन चीजें हैं आपके पास। तो देखिए ट्रिम का मतलब है कि आपका जितने वीडियो में जो कॉपीराइट क्लेम है उतना वीडियो का पार्ट ही रिमूव कर सकते हो आप पंद्रह सेकंड का। अब दोस्तों ऐसे में क्या होगा, आपका वीडियो इफेक्ट करेगा, मतलब पंद्रह सेकंड में जो बोला था उसके आगे से बोलेंगे वो समझ नहीं आएगा। तो मतलब आपका पार्ट तो डिलीट नहीं करना, जो म्यूजिक था उसको डिलीट करना है। तो आप क्या कर सकते हैं, रिप्लेस सॉन्ग कर सकते हैं, ठीक है। रिप्लेस सॉन्ग में मतलब जितना भी उतने में आप बोल रहे होंगे या म्यूजिक होगा वो पूरा रिमूव हो जाएगा, ठीक है, और आपका वॉइस वगैरह रहेगा। अब दूसरी बात रहती है यहाँ पर म्यूट सॉन्ग का एक ऑप्शन मिलता है, तो म्यूट सॉन्ग पर आपको क्लिक करना है। जैसा म्यूट सॉन्ग पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आ जाएगा और यहां पर अब आपको क्या मिलेगा, देखिए start time and end time, शुरुआत का जीरो से लेकर हमारे चौदह पंद्रह सेकंड तक जो क्या था बैकग्राउंड म्यूजिक था। अब यहां पर दोस्तों देखिए एक चीज मिलेगा, आपका म्यूजिक यूज किया था आपने वीडियो में बैकग्राउंड में और बोल भी साथ में रहते, तो दोस्तों यार आपको क्या करना, केवल म्यूजिक को ऑफ करना है। तो यहां पर मिलेगा म्यूट सॉन्ग ओनली, तो आपको म्यूट सॉन्ग ओनली इस पर आपको क्लिक करना एंड यहां पर आप कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो आपका बैकग्राउंड म्यूजिक जो है वो ऑफ हो जाएगा, ठीक है, और आपका वीडियो सेव हो जाएगा। और दूसरी बात एक चीज और मैं बताता हूं, ठीक है, जैसे कि यहां पर आपको वीडियो में यहां पर नीचे की ओर लेकर आता हूं, ठीक है, उसके बाद मैं आपको बताता हूं। यहाँ पे वाइट थोड़ा सा मैं नीचे की ओर आऊंगा एंड यहाँ पे मैं आपको देखिए यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं कि वीडियो को जो है आप रीनेम कर सकते हैं। सेलेक्ट एक्शन पर आपको आना है, सेलेक्ट एक्शन पर आने के बाद रिप्लेस सॉन्ग पर क्लिक करेंगे तो रिप्लेस सॉन्ग पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से उतने में आप दूसरा बैकग्राउंड म्यूजिक लगा सकते हो। कैसे लगा सकते हो, जैसे आप रिप्लेस सॉन्ग पर क्लिक करोगे तो रिप्लेस सॉन्ग पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके पास बहुत सारे सॉन्ग आ जाएंगे यूट्यूब लाइब्रेरी के और बहुत सारे। तो इनमें से किसी भी सॉन्ग को आपको प्ले करके देख लेना। प्ले करके देखने के बाद आपको ऐड का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना, सिंपल सा ये ऐड हो जाएगा, ठीक है। अब आपको करना कि यहाँ पर आपका वीडियो भी मिल जाएगा। अब ये सॉन्ग आपका ऐड हो चुका कॉपीराइट क्लेम म्यूजिक के बजाय, ठीक है। अब आपको यहाँ पर सेव पर क्लिक कर देना और मैक्सिमम जो आपका छोटा वीडियो होगा तो थोड़ा सा कम समय लगेगा और पाँच दस मिनट का वीडियो है तो यहाँ पर लगभग में आपका पाँच मिनट तक लग सकता है। तो इस प्रकार से आप कॉपीराइट क्लेम को इजीली रिमूव कर सकते हो। तो यहाँ पर देखेंगे अभी थोड़ी देर में ये कॉपीराइट क्लेम जो है वो रिमूव हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पाएंगे ये वीडियो प्रोसेसिंग में चल रहा है और अभी थोड़ी देर में जो म्यूजिक है वो रिनेम हो जाएगा और इस प्रकार से आपका कॉपीराइट क्लेम ऑटोमेटिकली हट जाएगा। तो गाइस यार वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।